अमित शाह ने कहा है कि ममता बनर्जी ने मुसलमानों की 118 जातियों को OBC में शामिल करके आरक्षण देना शुरू किया था। ममता वोट बैंक के चक्कर में दलित आदिवासियों और पिछड़े वर्ग का हक मारकर मुसलमानों को रिजर्वेशन दे रही थी। अमित शाह ने कहा कि अब ममता को गुमराह कर, करने का कह रही हैं कि वो कोर्ट का आदेश नहीं मानेंगी, लेकिन केंद्र सरकार यह सुनिश्चित करेगी कि आरक्षण उन्हीं को मिले जो इसके हकदार हैं।
ये मामला मूलतः वहां से हुआ है कि 118 मुस्लिम जातियों को बिना किसी प्रोसेस, पिछड़ेपन के सर्वे वगैरह के बगैर ममता बनर्जी ने OBC का रिजर्वेशन दे दिया। कोई कोर्ट में गया, कोर्ट ने इसका संज्ञान लिया और 2010 से 24 के बीच में जितने सर्टिफिकेट इश्यू हुए हैं इसको अभी स्थगन आदेश देने का काम हाईकोर्ट ने किया है। ममता बनर्जी पिछड़े वर्ग के रिजर्वेशन के ऊपर अपने वोट बैंक के लिए डाका डालकर वो रिजर्वेशन मुस्लिम जातियों को देना चाहती है। मैं हाईकोर्ट के फैसले का स्वागत करता हूं। ममता जी ने कहा हम हाईकोर्ट के फैसले को नहीं मानते। मैं बंगाल की जनता को पूछना चाहता हूं, कोई ऐसी मुख्यमंत्री हो सकती है, संवैधानिक पद पर बैठी हुई कोई व्यक्ति ऐसी हो सकती है जो कहेगी कि हम कोर्ट के आदेश को नहीं मानते हैं? किस प्रकार की मानसिकता से बंगाल का लोकतंत्र गुजर रहा है? मैं इसकी घोर निंदा करता हूं और हमें निश्चित सुनिश्चित करेंगे कि हाईकोर्ट के फैसले का अमल हो और जिनका अधिकार है, जो पिछड़े लोग हैं, पिछड़ा वर्ग के लोग हैं, उनको अपना अधिकार मिले।
तो जुबानी जंग चल रही है। ओंकार सरकार हमारे सहयोगी इस वक्त सीधे पश्चिम बंगाल से जुड़ गए हैं। ओंकार, सवाल यह है कि एक तरफ ममता बनर्जी कह रही हैं कि हम लागू नहीं करेंगे, हाईकोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देंगे। बीजेपी कह रही है कि OBC के हक का आरक्षण मुस्लिम वर्गों को दिया गया। सुप्रीम हाईकोर्ट के फैसले में क्या कहा गया है, किस आधार पर यह रद्द किया गया है और क्या सचमुच मुस्लिम जातियां भी बंगाल में OBC जाति के तहत आरक्षण ले रही हैं?
जी देखिए, ये राय कल आया है calcutta high court से और जिसमें कहा गया है कि जितने भी OBC 2010 साल के बाद सर्टिफिकेट इशू हुआ है सबको को रद्द कर दी जा रही है, क्योंकि जो 2011 से बाद 2012 साल में जो बनी है जो राय, उसमें देखा गया है कि कई सारे नियम का पालन नहीं किया गया है, नियम का पालन नहीं करते हुए OBC को सर्टिफिकेट दिया गया है, OBC का कैटेगरी अंदर में घुसाया गया है। तो ये चलते कोलकाता हाई कोर्ट ने सब 2010 साल के बाद OBC का जितना भी सर्टिफिकेट इशू किया है करीब करीब पाँच लाख के करीब, तो वो सारी सर्टिफिकेट रद्द करवा दी गई है। और साथ ही में एक बात और कोर्ट के तरफ से बोला गया है कि जितने भी नौकरियां इस obc certificate को देकर मिली है वो नौकरियां के ऊपर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा, या फिर जो कोई भी पाइपलाइन में है या यानी कि जो कोई भी नौकरियां पाने के प्रक्रिया प्रोसेस में है उनका इसमें कोई असर नहीं पड़ेगा इस राय का। लेकिन जो देख, देखने वाली बात है कि ये OBC का कैटेगरी कितना है, ये कैटेगरी समझने के लिए थोड़ा सा डेप्थ में जाना पड़ेगा। तो देखा जाए तो 2010 साल के बाद जब 2011 साल में ममता की सरकार आई तो वहाँ पर देखा गया OBC के कैटेगरी में 71 कैटेगरी को जोड़ा गया नए से, उसमें से पैंसठ कैटेगरी जो कि मुस्लिम समुदाय से आते हैं। तो ये कैटेगरी कैसे करके डिवाइड किया गया है ये समझने की थोड़ा सा ज़रूरत है।
जी।
जैसे कि पूरे जो OBC या फिर पिछड़े हुए वर्ग का जो भी है उसमें टोटल है 179, एक, यानी कि एक सौ उन्यासी OBC कैटेगरी है, जिसमें से दोनों भाग में इसको विभाजित किया गया है, श्रेणी ए और श्रेणी बी। तो इस श्रेणी में देखा जाए तो इस श्रेणी का श्रेणी ए में जो है इक्यासी जनजातियां है, जिसमें से तिहत्तर जनजातियां मुस्लिम समुदाय से आते हैं।
सारा मामला ओंकार समझ में आ गया। ओंकार कह रहे हैं कि 2011 में इकहत्तर जातियों को शामिल किया गया जो मुस्लिम समाज से हैं और उसमें OBC कमीशन की रिकमेंडेशन नहीं थी और यही वो मूल आधार है जिसके आधार पर calcutta high court का यह फैसला आया है। ओंकार, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए।